एक के बाद एक रक्षा के क्षेत्र में नई नई इबारतें भारतीय वैज्ञानिक सेना को मजबूत करने के लिए लिख रहे हैं। ऐसा करने के पीछे भारत केवल एक ही तर्क देता है कि ऐसी खतरनाक मिसाइलों का प्रयोग हिन्दुस्तान केवल और केवल आत्मरक्षा के लिए कर रहा है। भारत की तीनों सेनाएं एक से बढ़कर एक अपने खेमे में जंगी हथियार जोड़ रही है, फिर चाहे वो एयरफोर्स के लड़ाकू विमान और मिसाइलें हों या फिर नेवी के जंगी जलपोत, वही थल सेना के लिए तोपों को भी जंगी बेड़े में शामिल किया जा रहा है। इससे साफ जाहिर होता है कि हमारी सेनाएं युद्ध कौशल के साथ साथ युद्ध में फतह हासिल करने के लिए खुद को तैयार कर रही है। भारतीय वैज्ञानिक भी एक के बाद एक नई मिसाइलों को इजाद कर भारतीय सेना को मजबूती देने की कोशिश कर रहे हैं, जिसमें आधुनिक तकनीक से लैस मिसाइलों को बनाया जा रहा है और सेना को मजबूत करने के इरादे से सेना में शामिल किया जा रहा है। हाल ही में कई मिसाइलें तैयार हुई हैं और पहले से भी कई मिसाइलें सेना की ताकत की पहचान है। आज हम उन्हीं मिसाइलों के बारे में बताएंगे कि कैसे वो दुश्मन के किले को भेद सकती हैं। सूर्या मिसाइल पर काम कर रहा है डीआरडीओ, इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक सूर्या मिसाइल। सूत्रों और मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन पिछले कई सालों से सूर्या मिसाइल सिस्टम पर काम कर रहे हैं। बताया जा रहा है कि इस मिसाइल का परीक्षण वर्ष 2017 में होने की उम्मीद है। एक ही साथ कई परमाणु हथियार ले जाने में है सक्षम भारत की सूर्या मिसाइल दुनिया की सबसे खास मिसाइल है। इस मिसाइल की सबसे बड़ी खास बात यह है कि यह मिसाइल अपने साथ एक नहीं बल्कि कई परमाणु हथियार ले जाने में सक्षम होगी और बेहतर ढंग से अगर इसे समझने का प्रयास करें तो पता चलता है कि यह मिसाइल एक ही साथ कई देशों को या फिर एक ही देश के कई इलाकों को तबाह कर सकने में सक्षम है। इतनी ताकतवर होगी ये मिसाइल कि छह देशों को एक मिनट में ही तबाह कर देगी। चीन और पाकिस्तान मिलकर भी देश के आगे आंख उठाने की हिम्मत नहीं कर पाएंगे। इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है भारत के सर्वाधिक सीक्रेट प्लान के तहत बनाई गई इस मिसाइल की मारक क्षमता के बारे में बताया जा रहा है कि इसकी मारक क्षमता 10,000 से 12,000 किमी तक की है। ये एक इंटरकॉन्टिनेंटल मिसाइल है। इस मिसाइल के भारतीय सेना के जखीरे में शामिल होने के बाद भारतीय सेना हिंदुस्तान में ही बैठे बैठे यूरोप, एशिया, अफ्रीका, अलास्का और उत्तरी कनाडा तक निशाना लगा सकती है। किन किन देशों के पास है इंटरकॉन्टिनेंटल मिसाइल? अभी अमेरिका के पास 13,000 किलोमीटर की मारक क्षमता वाली मिसाइल मौजूद है। चीन ने हाल ही 14,000 किलोमीटर तक मार्च करने वाली डोंगफेंग इकतालीस नाम की मिसाइल का परीक्षण किया है, जबकि रूस के पास अभी 10,000 किलोमीटर और पाकिस्तान के पास सिर्फ 2,750 किलोमीटर की रेंज वाली मिसाइल मौजूद है। भारतीय रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन के वैज्ञानिकों की लगातार कोशिश है कि वो भारतीय सेना को मजबूती प्रदान कर सकें। संस्थान के वैज्ञानिकों का कहना है कि अपने देश की सेना और सेनाओं को वो मजबूती देने की कोशिश कर रहे हैं जिसके सामने किसी भी देश की सेना घुटने टेक दे और हार मान ले।